Hello engineers, Prabhat solution में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त प्रभात और हम हाजिर इस video में एक नए क्वेश्चंस के साथ। तो आइए देखते हैं क्वेश्चंस क्या कहता है। हमारा जो आज का क्वेश्चन है वो लग एंगल पर बेस्ड है। तो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। A tension member of a truss consist of a single angle ISA 125 into 95 into 10 mm and is subjected to a factor tensile force of 450 kilonewton. Design the connection of the member to a gusset plate using a lug angle. Provide welded connection. तो क्वेश्चन में हमें बोलता है, हमें एक एंगल सेक्शन दिया हुआ है ISA ये, ठीक है, और फैक्टर टेंसाइल फोर्स लग रहा है 450 किलो न्यूटन का। इसके लिए हम क्या करेंगे, ये हमारा मेन एंगल है और हमें इसके सहायता से हमें लग एंगल को डिज़ाइन करना है। इसके लिए मैंने कॉन्सेप्ट वाला कोई video बनाया नहीं है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे छोटा सा हिंट देता हूँ कि हमें कैसे कैसे प्रोसेस करना है और कैसे कैसे फिर इसको सॉल्व करना है इस क्वेश्चन को। देखिए ये हमारा क्या है, पूरा सेक्शन है। ये जो आपको लंबी सेक्शन दिख रही है ये हमारा मेन एंगल है जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन है। इसकी डायमेंशन ISA 125 into 95 into 10। Second है हमारा लग एंगल। लग एंगल उस कंडीशन में आता है जब ये वाला मेन एंगल पूरी तरीके से लोड को बेयर करने में सक्षम ना हो, ठीक है। उस समय हम लेंथ बढ़ा सकते हैं। तो लेंथ बढ़ाने से होता क्या है कि वहाँ पे हमारा शेयर लैग इफेक्ट आता है। इन सब चीज़ों को दूर करने के लिए हम लग एंगल को प्रोवाइड करते हैं। अब ये लग एंगल जो प्रोवाइड होता है इसको हम कैसे निकालते हैं, और ये हमारा जो कनेक्शन है हम उसको वेल्ड के थ्रू जोड़ सकते हैं या रिवेट के थ्रू जोड़ सकते हैं या फिर बोल्ट के थ्रू हम जोड़ सकते हैं। तो हमारे क्वेश्चन में हमको वेल्डिंग का कनेक्शन यूज़ करने को बोला है। तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमें गिवन फोर्स है, ठीक है, और हमें क्या गिवन है, ISA हमें गिवन है जो कि मेन एंगल सेक्शन है। इन दोनों की सहायता से हम लग एंगल पे कितना फोर्स आ रहा है वो निकालेंगे और मेन एंगल पे कितना फोर्स आ रहा है वो निकालेंगे IS code के अकॉर्डिंग। अब क्या करेंगे, लग एंगल का एरिया निकालेंगे। लग एंगल का एरिया निकालने के बाद हमारे पास जो एंगल मिलेगा उसके वैल्यू से, इस एरिया के वैल्यू से हम लग एंगल को स्टील टेबल से सेलेक्ट करेंगे। अब क्या करेंगे, इस लग एंगल के लिए और हमारा मेन एंगल के लिए हम डिज़ाइन करेंगे वेल्ड कनेक्शन, ठीक है, दोनों के लिए करेंगे। अब उस कनेक्शन को हम क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे। इस कनेक्शन में हम क्या निकालेंगे कि कितना वेल्ड का लेंथ रहेगा, तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखेंगे। तो आइए अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए गिवन डेटा में हमें दिया है ISA 125 into 95 into 10 और फैक्टर फोर्स यानी कैपिटल FU दिया है 450 किलो न्यूटन। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ कनेक्टेड लेग निकालेंगे या फिर जिसमें हमारा वेल्डेड लेग होगा वो। तो ये कैसे निकालेंगे, जो आपका B होगा उसमें से माइनस करेंगे T/2 into T होगा। तो 125 यह B की वैल्यू है, आपका T/2 मतलब 10/2 होगा, यहाँ पे T की वैल्यू 10 है इंटू T यानी कि 10। सॉल्व करने के बाद आता है 1200 mm स्क्वायर। यहाँ पे मैंने पूरे क्वेश्चन को सॉल्व किया हुआ है। इसमें फिर भी आपको अगर कोई डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या फिर मुझसे कोई गलती होती है तो भी उसको भी आप बता सकते हैं। अब देखिए area of outstanding leg, एक लेग आपका वेल्डेड हो गया, दूसरा लेग आपका आउटस्टैंड रहेगा, ठीक है। उसका क्या होगा एरिया, तो W minus T by 2 into T। W किसको लेंगे, तो ये जो 95 है वो W का काम करेगा, T by 2 जो थिकनेस है, तो यहाँ पे 95 माइनस 10 बाई 2 इंटू 10, सॉल्व करने के बाद आता है 900 mm स्क्वायर। अब देखिए force in the outstanding leg, इस आउटस्टैंडिंग लेग में कितना फोर्स आ रहा है, ये जो 450 किलो न्यूटन है वो जो लग रहा है टोटल पूरे सेक्शन का है, लेकिन इस आउटस्टैंडिंग लेग में कितना आ रहा है उसको हम देखते हैं। तो इसके लिए फॉर्मूला बनेगा एरिया ऑफ आउटस्टैंडिंग लेग यानी ये अपॉन में ये ग्रॉस एरिया, ये दोनों एरिया इंटू आपका FU जो आपका फैक्टर फोर्स है। यहाँ पे हम वैल्यू रखते हैं तो 900 इंटू 450, FU की वैल्यू 450 अपॉन में AG कैसे निकाल लेंगे, तो ये 1200 ऊपर में जो हमने निकाला था और 900 ये दोनों को ऐड करते हैं तो आपका सॉल्व करने के बाद आता है 192.86 किलो न्यूटन, जो कि आउटस्टैंडिंग लेग पर इतना लोड आएगा। अब हम कनेक्टेड लेग पे निकालते हैं फोर्स, तो जितना आपका फैक्टर फोर्स दिया है उसमें से इस वाले वैल्यू को हम माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा। तो 450 माइनस 192.86 सॉल्व करने के बाद आता है 257.1 किलो न्यूटन। अब देखिए force transmitted to lug angle, अब जो हमारा लग एंगल है वहाँ पे कितना फोर्स ट्रांसमिटेड होगा, तो आउटस्टैंडिंग लेग में आप क्या करेंगे 1.2 का इंटू करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि हमारा जो IS code है 800 2007 पेज नंबर 83 में क्लॉज 10.12.2 बोलता है कि हमें 20% तक हमको बढ़ाना है। ये हमारा IS code है, पेज नंबर 83 लग एंगल पे आप आएंगे। यहाँ पे आप जब आएंगे तो यहाँ पे लिखता है strength not less than 20% in excess of the force in the outstanding leg of the member। मतलब मेंबर में जो फोर्स आ रहा है उसमें आपको 20% और एक्सेस करना है, बढ़ाना है, उसके बाद आपको उसको डिज़ाइन करना है लग एंगल के लिए।
इसलिए हम यहाँ पे क्या किया, 1.2 का इंटू करते हैं जो आपका आउटस्टैंडिंग लेग पे फोर्स आ रहा है उस पर। तो सॉल्व करने के बाद आता है 231.432 किलो न्यूटन। अब इस किलो न्यूटन जो फोर्स आ रहा है आपका ट्रांसमिटेड टू लग एंगल, इसकी सहायता से अब हम क्या निकालेंगे, एरिया निकालेंगे लग एंगल के लिए कि हमें अब कितना एरिया का लग एंगल प्रोवाइड करना है। तो लिखते हैं for preliminary sizing of lug angle use the relation TDN equal to alpha into AN into FU upon में गामा M1। Value हमें कहाँ से मिल रहा है, तो पेज नंबर 33 हम जाएंगे, IS code 800 में क्लॉज नंबर 6.3.3 में हमें ये मिल जाएगा। देखिए पेज नंबर 33 में आप आएंगे तो यहाँ पे आपको देखिए ये फार्मूला हमें मिल जाएगा। यहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू कितना रखना है, तो 0.8 रखना है, किसके लिए, वेल्ड लेंथ के लिए, ठीक है। यहाँ पे वेल्ड कनेक्शन यूज कर रहे हैं, बाकी के लिए 0.6 है। तो जब हम अलग अलग कनेक्शन यूज करेंगे तो वहाँ पे इसको हम डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल हम 0.8 ले लेते हैं अल्फ़ा की वैल्यू। इस फॉर्मूला के हेल्प से हम क्या निकालेंगे, नेट एरिया निकालेंगे जो कि लग एंगल के लिए होगा। तो यहाँ पे जितने टर्म हैं वो सारी चीज़ों को इक्वल के इधर ले आते हैं, यहाँ पे बस केवल AN रखते हैं। तो AN equal to हो जाएगा TDN into gamma M1 upon में अल्फ़ा इंटू FU। तो TDN की वैल्यू हम जो यहाँ पे आया है वैल्यू, वो गामा M1 की वैल्यू 1.25 रखेंगे। क्यों रख रहे हैं, क्योंकि IS code बोलता है। तो पेज नंबर 30 में और वहीं पे टेबल नंबर 5 में ये वैल्यू गिवन है। FU हमने एज्यूम कर लिया है 410 मेगा पास्कल। गिवन फार्मूला में हम वैल्यू रखते हैं तो 231.432 into 1.25 into 10⁻³ upon में 0.8 इंटू 410। सॉल्व करने के बाद आता है 881.98 mm स्क्वायर। यहाँ से हमारा निकल गया नेट एरिया। तो क्या लिखते हैं, इसलिए net required area of lug angle equal to 881.98 mm square. यहाँ से अब हम ग्रॉस एरिया निकालेंगे। तो IS code बोलता है the gross area is arrived by increasing the net area by 15 to 20%। हम इसमें 50 to 20% increase करके ग्रॉस एरिया निकाल लेते हैं। तो हम 15% ले रहे हैं, तो AG equal to 1.15 into AN जो आपका नेट एरिया है। अब नेट एरिया के यहाँ पे इंटू करते हैं तो आपका वैल्यू आ जाता है 1014.28 mm स्क्वायर। अब इस ग्रॉस एरिया को हम क्या करेंगे, स्टील टेबल में जाएंगे और जितनी सेक्शन वहाँ पे इस ग्रॉस एरिया के इक्वल में आएगा एंगल सेक्शन, वो हम क्या करेंगे 4-5 सेक्शन का निकालेंगे। वहाँ पे हम क्या करेंगे, सबका हम IXS check करेंगे, एरिया चेक करेंगे और वेट चेक करेंगे। इन सब में जो हमारे इकोनॉमिकल होगा उसी सेक्शन को हम चूज़ करेंगे। तो हम स्टील टेबल में पेज नंबर 14 से हम प्रोवाइड कर रहे हैं ISA 100 into 75 into 8 mm जो कि लग एंगल है। अब जो प्रोवाइड किए हैं लग एंगल उसका ग्रॉस एरिया स्टील टेबल से हम देख करके लिखते हैं, इसलिए AG of lug angle provide तो 1336 mm स्क्वायर है इसकी वैल्यू। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, वेल्डेड कनेक्शन का डिज़ाइन करेंगे दोनों के लिए, लग एंगल के लिए और मेन एंगल के लिए।
तो लिखते हैं design of welded connection. 75 mm leg of the lug angle will be placed as the outstanding leg. जो 75 mm का जो लेग है, ठीक है, अभी जो हमने प्रोवाइड किया वो क्या है, आउटस्टैंडिंग लेग के जगह में हम प्लेस कर रहे हैं। To be connected to the 95 outstanding leg the main angle. तो मेन एंगल के 95 से इसको हम ऐड करा देंगे। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, एज्यूम करते हैं प्रोवाइडिंग 6 mm वेल्ड कनेक्शन। तो यहाँ पे जो साइज ऑफ वेल्ड है वो हम 6 mm प्रोवाइड कर रहे हैं। अब इसको हम चेक कर लेते हैं कि ये मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड से कम तो नहीं है। तो इसके लिए हमें पेज नंबर 78 में IS code में आना है, टेबल नंबर 21 पर। ये हम IS code में आ गए टेबल नंबर 21 पर। यहाँ पे क्या है, आपका थिकनेस ऑफ थिकर प्लेट दिया हुआ है और यहाँ पे मिनिमम साइज ऑफ वेल्ड है। तो हमारा जो है वो 10 mm तक है थिकनेस ऑफ थिकर प्लेट का साइज़। तो मिनिमम यहाँ पे कितना हम रख सकते हैं, 3 mm से कम हमें नहीं रखना है। तो हमने कितना एज्यूम कर लिया है, 6 mm। तो यहाँ पे ये फुल फिल है। अब देखिए इफेक्टिव साइज ऑफ वेल्ड होगा आपका K into S, ये आपका फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पे हम एज्यूम करते हैं जो आपका फ्यूज़न फेज होगा एंगल का, जहाँ पे हम वेल्ड को लगाएंगे वो एंगल हम रखेंगे 60 से 90 के बीच में। उस केस में आपका K की वैल्यू होती है 0.7, जो कि हमने IS code से लिया है पेज नंबर 71 टेबल नंबर 22 से। ये टेबल नंबर 22 है, यहाँ से हम K की वैल्यू ले लेते हैं। तो ये 60 टू 90 डिग्री के लिए हमारा K का कांस्टेंट वैल्यू कितना 0.7, तो हम यहाँ से ही इस वैल्यू को ले लेते हैं। इसलिए लिखते हैं strength of the weld per mm length. अब हम क्या करेंगे, स्ट्रेंथ निकाल रहे हैं वेल्ड का 1 mm के लिए कितना हो सकता है पर mm लेंथ के लिए। तो ये फार्मूला हमें कहाँ से मिलेगा, IS code 800 2007 में पेज नंबर 79 में जाना है। क्लॉज नंबर हमारा है 10.5.7.1। तो देखिए यहाँ पे हम आ गए, यहाँ पे ये फार्मूला आपको दिया है FWD equal to FWN by gamma MW। यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको लेंगे। ये जो फार्मूला आपको दिया है ये टोटल स्ट्रेंथ आपके लिए फार्मूला है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इफेक्टिव साइज ऑफ वेल्ड का अगर इंटू कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा पर mm लेंथ में कितना वेल्ड का स्ट्रेंथ है। तो ये हमने इफेक्टिव साइज ऑफ वेल्ड को यहाँ पे इंटू कर दिया है। अब यहाँ पे गामा MW की वैल्यू कितनी होगी, सॉफ्ट वेल्डिंग हम एज्यूम कर लेते हैं तो 1.25 हम ले लेंगे, ठीक है। और FU की वैल्यू हमने 410 मेगापास्कल एज्यूम किया हुआ है। सारी चीज़ों को हम इस फॉर्मूले में पुट करते हैं। तो लिखते हैं FWD equal to 410 into 0.7 into 6 upon में √3 इंटू 1.25। सॉल्व करने के बाद आता है 795.36 न्यूटन पर mm। मतलब हम जो वेल्ड प्रोवाइड करने जा रहे हैं 795.36 न्यूटन पर mm का स्ट्रेंथ देता है। इसलिए हम लिखते हैं length of weld required for connecting leg of the lug angle to the gusset plate. तो लग एंगल को गजेट प्लेट से जोड़ने के लिए कितने वेल्ड का लेंथ का जरूरत पड़ेगा वो है। तो निकालने के लिए क्या फार्मूला बनेगा, force transmitted to lug angle, जो हमारा फोर्स लग एंगल पे आ रहा है, अपॉन में strength of weld per mm length. तो फोर्स हमारा कितना है 231.432 into 10⁻³ क्यों? क्योंकि ये किलो न्यूटन में है, अपॉन 795.36। सॉल्व करने के बाद आता है 290.98 mm। तो हम इसको थोड़ा सा बढ़ाते हैं, 295 mm ले लेते हैं। क्यों? क्योंकि इतना मेज़र करना आसान नहीं होता, इसलिए अप्रॉक्सीमेट इतना लेते हैं। तो पहला वेल्डिंग हमको मिल गया 295 mm। अब सेकंड निकालते हैं, length of weld required to connect the main angle to the gusset plate. अब मेन एंगल को गजेट प्लेट से कनेक्ट करने के लिए कितने लेंथ ऑफ वेल्ड की ज़रूरत होगी वो, तो force in connected leg upon में strength of weld per mm length कर देंगे। तो फोर्स इन कनेक्टेड लेग है आपका 257.1 into 10⁻³ upon में 795.36। सॉल्व करने के बाद आता है 323.25 mm, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू ले लेते हैं 325 mm। तो सेकेंड वेल्ड का लेंथ हो गया 325 mm। अब next weld, length of weld required to connected the outstanding leg of the angle to main angle. मतलब हमारा जो आउटस्टैंडिंग लेग लग एंगल का है और जो मेन एंगल का है, इन दोनों को आपस में भी जॉइंट करने के लिए कुछ हमें लेंथ का ज़रूरत पड़ेगा वेल्ड का। तो वो हम कैसे निकालेंगे, तो IS code बोलता है कि इसको 40% हम इंक्रीज कर देंगे आउटस्टैंडिंग लेग को, अपॉन में आपका strength of weld per mm length. देखिए IS code में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 84 नंबर पेज पे 40% in excess of the force in the outstanding leg of the angle. तो इसके रिस्पेक्ट में हम क्या करेंगे, डिज़ाइन करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या किए, 1.4 का इंटू कर दिए, इंटू आपका जो फोर्स है यहाँ पे 192.86 इंटू 10⁻³, आपका स्ट्रेंथ ऑफ वेल्ड है आपका 795.36। सॉल्व करने के बाद आता है 339.47, अप्रॉक्सीमेट 340 mm होता है। तो आपका फाइनल ये थर्ड वाला कितना हो गया, 340 mm लेंथ। अब इन सबको हम क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। तो ये हमारा हो गया डायग्राम, ठीक है। ये आपका क्या है, ISA 100 into 75 into 8 आपका लग एंगल है। ये आपके ISA 125 into 95 into 10 आपका मेन एंगल सेक्शन है। यहाँ पे आपका जो वेल्डिंग है आपका 325 mm लेंथ का लिए है। यहाँ पे जो आपका वेल्डिंग है वो आपका 295 mm के लेंथ का है। और इन दोनों को ज्वाइंट करने के लिए भी वेल्डिंग हमें प्रोवाइड करना पड़ा है जो कि 340 mm का है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ।
तो ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्प की हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।